Hello दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि कैसे जेसीबी मशीन का ये जो बूम जो है कैसे काम करता है। मैं ऑलरेडी मैं वीडियो डाल चुका हूँ बूम भी ऑपरेट करने का, कैसे ऑपरेट किया जाएगा और लोडर भी ऑपरेट करने का मैं वीडियो डाल चुका हूँ। लेकिन आज का इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ लोडर का भी और साथ में बूम का भी, दोनों का कैसे क्या फंक्शन है और इसका आ, क्या क्या फंक्शन है केबिन के अंदर जाके बताएंगे और कैसे ऑपरेट किया जाएगा इसके बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करता हूँ सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए गाइज शुरू करते हैं। तो गाइज देख सकते हो, सबसे पहले हम आपको बता दे रहे हैं केबिन में जा कर के, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं केबिन में आ चुका हूँ गाइज, ठीक है। केबिन में आने के बाद ये अपना सीट है, ठीक है गाइज, सीट पे बैठना है। सीट पे बैठने के बाद आपको सबसे पहले आगे का फंक्शन बता रहा हूँ जो लोडर का है। तो गाइज आप ध्यान से देखना, ये लोडर का लीवर है जिससे वो आगे का जो लोडर चलता है वो सिस्टम है ये। तो आपको मैं बता दूँ, इसको पीछे करते हो तो लोडर जो है ऊपर आएगा और इसको आगे करते हो आगे करते हो ऐसे आगे तो लोडर नीचे जाएगा। और इस लोडर लीवर को आप अपने तरफ लेते हो, अपने पैर तरफ लेते हो इस तरफ, तो लोडर का जो बॉकेट है सीधा रहेगा, वो मुड़ेगा यानी बंद होगा बॉकेट, लोडर बॉकेट। और इसको डायरेक्ट इस तरफ अगर करते हो, साइड में करते हो, राइट साइड करते हो, तो बॉकेट जो है खुलेगा। तो गाइज मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, इसमें कोई बोल्ट के ऊपर नहीं है। तो आपको मैं बता दूँ, इसमें जो चारों साइड का जो बोल्ट है, एडवांस ट्रिक मैं बता रहा हूँ, ये जो चारों साइड का बोल्ट है, एक दो तीन चार, तो इसका आ, वो वो फंक्शन नहीं है। आपको मैं बता दूँ, दोनों बोल्ट का बीच में पीछे जो करते हो तो लोडर जो है ऊपर आएगा, और ए वाले दोनों बोल्ट को बीच में लीवर करते हो, आपको मैं बताने के लिए ऐसे बता रहा हूँ कि जल्दी आप समझ जाओगे। आगे करते हो तो लोडर नीचे आएगा। और ये जो लोडर का जो लीवर जो है, आप ए बोल्ट और ए बोल्ट को बीच में इस तरफ अपने तरफ लेते हो ऐसे, तो बॉकेट जो है बंद होगा। और ये दोनों बोल्ट के बीच में लीवर को करते हो इस तरफ, इस तरफ लीवर को करते हो तो बॉकेट खुलेगा। तो चलिए मैं अभी मैं आपको वीडियो को स्टार्ट करके बता रहा हूँ। तो गाइस देख सकते हो, यहाँ से चाबी मार देना है। चाबी मारने के बाद आप देख सकते हो, देख सकते हो गाइस, इसको हम पीछे लेते हैं, लोडर उठेगा।
दे, देख सकते हो लोडर ऊपर आ रहा है, ठीक है गाइज, देख सकते हो लोडर ऊपर आ रहा है। और इसको आगे करते हैं तो लोडर नीचे जा रहा है, देख सकते हो गाइज, देख सकते हो पीछे करने से लोडर जो है ऊपर आ रहा है, ध्यान से देखना गाइज। और इसको आगे करते हैं तो लोडर नीचे जाएगा, देख सकते हो नीचे जा रहा है। और इसको आप अपने तरफ लेते हो, इस तरफ लेते हो तो लोडर बंद होगा। अभी खुला हुआ है, देख सकते हो अभी खुला हुआ है, लोडर अभी बंद होगा। तो देख सकते हो अपने तरफ ले रहे हैं, लोडर बंद हो रहा है। अपने पैर तरफ ले रहे हैं तो लोडर बंद हो रहा है, देख सकते हो गाइस, बता रहे हैं, देख सकते हो इसको अपने तरफ लिए तो लोडर बंद हो गया। और इसको इस तरफ लेते हैं, लोडर को, लीवर को इस तरफ करते हैं राइट साइड, देख सकते हो तो लोडर खुलेगा। अब लोडर बकेट खुल रहा है, देख सकते हो। और इसको इस तरफ लेते हैं तो बंद हो रहा है, ठीक है गाइज। तो इसको उसी तरीके से अभी इसको ज़मीन में लगाए थे ताकि मैं अभी बूम के बारे में समझाऊंगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा, देख सकते हो गाइज। अब आते हैं बूम के पास, ठीक है गाइज। आप देख सकते हो गाइज ये बूम का लीवर है जो जिससे बूम ऑपरेट किया जाता है, ठीक है गाइज। थोड़ा ध्यान से देखना, मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि मैं लीवर के बारे में समझा चुका हूँ पहले भी, और आप लोगों को मैं आज फिर मैं बता रहा हूँ कि आप लोग जल्दी समझ जाओगे, ठीक है, और जल्दी ऑपरेट करना सीख जाओगे। तो गाइज आप देख सकते हो जो लेफ्ट साइड का जो लीवर है, इसे अगर आप अगर कंट्रोल कर लिए तो आप पूरा बूम को कंट्रोल कर लोगे, क्योंकि इसी में स्विंग का है जिससे झटका ले लेता है मशीन, ये इसी लीवर से काम करता है। तो मैं आपको बता दूं गाइज, ये जो आप बोल्ट देख सकते हो, देख रहे हो, ये बोल्ट पे अगर ऐसे करते हो तो लोडर जो है, बूम जो है ऊपर आएगा यहाँ से, ठीक है। और इसी बोल्ट के सीधा आगे करते हो तो बूम जो है नीचे जाएगा ऐसे, ठीक है। और इस बोल्ट पे करते हो तो स्विंग करेगा, राइट स्विंग करेगा। और इसी के सीधा इस बोल्ट पे अगर करते हो, यहाँ पे बोल्ट है देख सकते हो, इस बोल्ट पे करते हो तो लेफ्ट स्विंग करेगा, ठीक है। इसको तो समझ में आ जाएगा, आप देख सकते हो, फिर से मैं बता रहा हूँ। इस पे करते हो इस बोल्ट पे तो बूम जो है उठेगा, और इसके नीचे करते हो, इस बोल्ट पे करते हो, इसी बोल्ट के सीधा इस बोल्ट पे करते हो तो बूम नीचे जाएगा। और ये वाले बोल्ट पे करते हो तो बूम जो है स्विंग करेगा, राइट स्विंग करेगा। और इसी बोल्ट के सीधा उस तरफ बोल्ट होगा, उस पर करते हो तो लेफ्ट स्विंग होगा, ठीक है गाइज। थोड़ा ध्यान से देखना गाइज। तो मैं इस लीवर के बारे में समझा दिया हूँ, अब इस लीवर के बारे में समझा रहा हूँ। ये जो बोल्ट देख रहे हो, इस बोल्ट पे करते हो तो वहाँ से बॉकेट मिट्टी काट के जो बंद होता है सो होगा, यानी बॉकेट बंद होगा। और इसी बोल्ट के सीधा इस पे करते हो, यहाँ पे देख सकते हो इस पे, तो बॉकेट जो है खुलेगा, बॉकेट खुलेगा। और इस बोल्ट पे करते हो तो यहाँ से आप देख सकते हो ये जो स्टिक जो दिख रहा है, डीपर जो देख रहे हो, ये यहाँ से ऐसे करते हो, नीचे इस बोल्ट पे करते हो तो डीपर वहाँ से फोल्ड के पास से इस तरफ अपने तरफ आएगा, ठीक है। और इस बोल्ट से उस बोल्ट पे करते हो डायरेक्ट, इसको ऊपर करते हो ऐसे, तो वहाँ फोल्डिंग से ऊपर जाएगा, यानी बूम सीधा होगा। तो चलिए गाइज अभी मैं आपको स्टार्ट करके बता रहा हूँ। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना तो आप लोग बिल्कुल समझ जाओगे, ठीक है गाइज। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ से मशीन स्टार्ट किया, आपको मैं बता रहा हूँ गाइज, आप देख सकते हो मैं बताया था कि इस बोल्ट पे कर, करेंगे तो बूम उठेगा, देख सकते हो गाइज बूम उठ रहा है, ठीक है गाइज, देख सकते हो बूम उठ रहा है। और इसी बोल्ट के सीधा इस पे बोले थे तो बूम नीचे आएगा, देख सकते हो बूम नीचे आ रहा है। और इस बोल्ट पे करते हैं तो ऊपर आएगा, देख सकते हो गाइज ऊपर आ रहा है। और इसी के सीधा इस बोल्ट पे करते हैं तो नीचे जाएगा, देख सकते हो नीचे जा रहा है, ठीक है गाइज। और आपको मैं बताया था इस बोल्ट पे करोगे ए वाले बोल्ट पे तो स्विंग करेगा, देख सकते हो गाइज स्विंग कर रहा है, ठीक है। इधर करते हैं इस बोल्ट पे तो, और इसी के सीधा इस बोल्ट पे ले जाते हैं तो राइट स्विंग करेगा, लेफ्ट स्विंग करेगा, देख सकते हो गाइज लेफ्ट स्विंग कर रहा है, ठीक है, राइट स्विंग कर रहा है, ठीक है गाइज। सबसे ज़रूरी होता है इसी का कंट्रोल करने का, तो मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, इस बोल्ट पे करते हैं तो बूम उठ रहा है, देख सकते हो ऊपर आ रहा है। और इसी के नीचे, इसी के सामने इस बोल्ट पे करते हो तो बूम नीचे जाएगा। और ए वाले बोल्ट पे करते हो, ए वाले बोल्ट पे तो लेफ्ट स्विंग करेगा बूम, और ए वाले बोल्ट पे करते हो तो राइट स्विंग करेगा, ठीक है। और तो मैं अभी मैं बता दूं इसके बारे में, ये लीवर के बारे में, आप लेफ्ट साइड का लीवर के बारे में समझ गए बिल्कुल। आप अभी मैं आपको बताया था इस पे अगर करते हो तो बॉकेट बंद होगा, ये वाले बोल्ट पे करते हो तो देख सकते हो बंद हो रहा है, ठीक है। और इसी बोल्ट के सीधा उस बोल्ट पे करते हो, ये वाले बोल्ट पे, तो बॉकेट खुलेगा, देख सकते हो खुल रहा है। और ये वाले बोल्ट पे बंद हो रहा है, ठीक है गाइस, देख सकते हो बंद हो रहा है। और उसी के सीधा उस पे बंद खुल रहा है और इस पे बंद हो रहा है, देख सकते हो, ध्यान से देखना। अभी मैं बताया था यहाँ से इस बोल्ट के बारे में, और इस बोल्ट इस बोल्ट पे करते हो तो वहाँ पे डीपर जो है ऊपर जाएगा, देख सकते हो गाइज डीपर ऊपर जा रहा है, ध्यान से देखना। वो वाले बोल्ट पे करते हैं तो डीपर ऊपर जा रहा है, और उसी के सीधा इस बोल्ट पे करते हैं तो डीपर नीचे आएगा, देख सकते हो नीचे आ रहा है, ऊपर आ रहा है, नीचे आ रहा है, ठीक है। बंद हो रहा है बॉकेट और उस बोल्ट पे खुल रहा है, ठीक है। और ये वाले को मैं फिर से बता दूं, ऊपर आ रहा है बूम, इसी के सीधा उस पे करते हैं तो नीचे जा रहा है बूम, और उस तरफ करते हैं तो राइट लेफ्ट स्विंग हो रहा है, और इस तरफ करते हैं तो राइट स्विंग हो रहा है, ठीक है गाइज। और ये स्टेबलाइजर क्या है गाइज, जैसे आप मिट्टी काटने के लिए आ, जैक जो उठाते हो ना, तो यहाँ से यहाँ से नीचे करोगे तो मशीन जो है ऊपर आएगा। देख सकते हो गाइज ऊपर आ रहा है। और इसी को नीचे करोगे तो नीचे जाएगा, मशीन नीचे जाएगा। इसको ऊपर करोगे तो मशीन नीचे जाएगा, और इसको दोनों जांतोगे, नीचे करोगे नीचे जांतोगे तो मशीन ऊपर उठेगा। ठीक है गाइज, तो चलिए मशीन हम बंद कर देते हैं और फिर मैं आपको बताता हूँ। गाइज मैं अभी मैं आपको इसलिए ये वीडियो बनाया हूँ ताकि आप लोग जल्दी से जल्दी सीख सकते हो जेसीबी मशीन। मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी आ, मेरा वीडियो से कुछ सीखो, और आप लोगों को अगर सीख मिलता है तो प्लीज़ यार लाइक और सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि हम लोगों को भी मन लगेगा थोड़ा वीडियो बनाने में। ठीक है गाइज, तो यहाँ तक अपना वीडियो था। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करता हूँ सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। चलिए गाइज मिलते हैं अगले वीडियो पे। जय हिंद, जय Bharat। Guys bye bye and good bye. मिलते हैं अगले वीडियो पे। बाय।